हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल टू यू ऑल। और मैं विनय स्वागत करता हूँ आप सब लोगों का हमारे इस इनिशिएटिव में। तो आज का जो हमारा टॉपिक होगा उससे पहले एक छोटा सा रिकैप लेते हैं, देखते हैं लास्ट प्रीवियस वीडियो में हमने क्या बात की थी। तो in the previous video we had a discussion on this group of gymnosperm that is Cycadopsida. तो इसको हम commonly we call it cycad, और इसमें जो जीनस होता है दैट इज़ साइकस। तो साइकस जीनस की दो मोस्ट पॉपुलर स्पीशीज़ है सर्काइनेलिस एंड रेवोल्यूटा। और एज अ होल हमने साइकस जीनस के बारे में बात की थी, हमने बताया था कि ये लिविंग फॉसिल्स कंसिडर किए जाते हैं। इनके पास दो तरह की लीव्स होती हैं, इनके रूट्स भी दो तरह की थी इनमें, और सिम्बायोटिक एसोसिएशन में पाए जाते हैं। इनकी रूट्स जो हैं, जो कि कोरलॉइड रूट्स जो होती है सेकेंड टाइप की इनकी, that is with blue green alga that is Nostoc and Anabaena. और उसके बाद हमने इसके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में बात की थी। We I told you that it is a dioecious genus, मतलब ये जो जीनस है डायोशियस है, ठीक है। और इसके बाद हमने बात की थी इसके पॉलिनेशन जो कि एनोमोफिलस ही होता है, मतलब with the help of wind. और इसके जो स्पर्म्स हैं साइकस के, वो सबसे लार्जेस्ट होते हैं बायोलॉजिकल वर्ल्ड में। तो साइकस के बारे में ये कुछ बातें हमने यहाँ पर की थी, और स्ट्रक्चर उसके देखे थे, उसके कॉन्स देखे थे, मेल कॉन फीमेल कॉन, इसका किस तरह का ये इसका अपेयरेंस है, फिजिकल अपेयरेंस, वो हमने बात की थी। आज का जो हमारा ग्रुप है that is the second group of this gymnosperm that is Coniferopsida. ये हम बाद में करेंगे, ठीक है ना, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बारे में बात करेंगे CONIFEROPSIDA. तो कोनिफर, इनको हम जनरली कोनिफर्स बोलते हैं, और इन कोनिफर्स में अलग अलग जीनस आते हैं, कई तरह के जीनस आते हैं, लेकिन पहले कोनिफर्स के बारे में, इस पूरे ग्रुप के बारे में एज अ होल बात कर लेते हैं। अलग अलग जो जीनस है उनके जो कॉमन सिमिलैरिटीज़ हैं, तो एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैं आपको देता हूँ। कोनिफर्स, इनका नाम जो है because they are cone bearing gymnosperm, that's why their name conifer. They are evergreen plant, मतलब कभी भी ये एक साथ अपने लीव्स को शेड नहीं करते हैं। नॉन मोटाइल गैमेट्स होते हैं, यानी कि इनके जो गैमेट्स हैं they are non motile, male and female both. Monoecious, monoecious का मतलब क्या है कि दोनों male and female sex organ they are present in a single plant, एक ही प्लांट में दोनों है, यानी कि ऐसा नहीं होता कि ये मेल प्लांट है या फीमेल प्लांट है, uh, जैसा कि हमने देखा था साइकस के केस में, यहाँ पर एक ही प्लांट में दोनों सेक्स ऑर्गन्स होती हैं। और जो मैंने लास्ट टाइम, ये हम बहुत बार बात कर चुके हैं स्ट्रोबलाई या कोन के बारे में, ये कॉम्पैक्ट होते हैं, वुडी होते हैं यहाँ पर, तो जो इनका अपीयरेंस होता है वुडी होता है, ऐसा लगता है कि जैसे वुड है, ठीक है। सो लीव्स की अगर हम बात करें तो लीव्स जनरली जो है, जो ब्रांचेज होती हैं, एक मेन ब्रांच होती है, एक ड्वार्फ ब्रांचेज होती हैं, कुछ लॉन्ग ब्रांच एंड ड्वार्फ, तो लॉन्ग में नहीं बल्कि ड्वार्फ ब्रांचेज पर जो है ये लीव्स प्रेजेंट होती हैं। क्यूटिकल होता है, शंकन स्टोमेटा होता है, इसका रीज़न यही है कि ट्रांसपिरेशन का रेट जो है वो कम हो सके, ठीक है। और जो लीव्स हैं वो अलग अलग जीनस में अलग अलग, जैसे निडल लाइक हम देखेंगे PINUS में, नॉर्मली जिन्हें हम पाइन बोलते हैं, और फ्लैट और लेदरी लीव्स हम देखेंगे जो है एरुकेरिया में, ये genus Araucaria and scale like leaf, ठीक है ना, स्ट्रेट लीव्स हम देखेंगे थूजा में। कोनिफर्स की अगर हम बात करें तो ये जनरली आप देखेंगे कि कुछ टेम्परेट रीजन में जनरली ये सर्वाइव करते हैं, ठीक है ना। हालाँकि ऐसा नहीं है कि ये हमेशा टेम्परेट में होते, कुछ ऐसे भी जीनस हैं इनके जो वार्म वेदर में जो है प्लेन्स में और फुट हिल्स में भी सर्वाइव करते हैं। जैसे हम बात करें एरुकेरिया, तो एरुकेरिया जो है काफ़ी टॉल प्लांट होता है, काफ़ी मैजेस्टिक कोनिफर ये है जनरली साउथ अमेरिका, न्यूजीलैंड वगैरह में। लेकिन ये आपके लिए ज़्यादा जानने की जरूरत नहीं है, आपके लिए सिर्फ ये जानने की जरूरत कि हाँ अलग-अलग जो जीनस हैं उनके अलग-अलग कंडीशंस हैं। लेकिन मोस्टली अगर हम बात करें मेजोरिटी ऑफ the conifers के बारे में बात करें तो ये जनरली आपके टेम्परेट रीजन में जो है ग्रो करते हैं। अगर हम अपने हिमालयाज़ की माउंटेन्स की बात करें तो वहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा इनके जीनस पाए जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें PINUS, जिनको हम कॉमनली पाइन बोलते हैं, सिड्रस जिनको सिडार बोलते हैं, पीसिया स्प्रूस जिनको हम बोलते हैं, एंड एबीएस फिर। तो आप ये जनरली सुनेंगे स्प्रूस, फिर, पाइन, सिडार, ये बहुत ही कॉमनली ग्रोन कोनिफर्स हैं in the mountainous region of Himalayas, ठीक है। सो जनरली इस तरह के रीजन्स में होते हैं। और देखिए इनकी जो शेप है, अगर आप शेप देखेंगे तो जनरली इस तरह कोन शेप्ड है, ठीक है ना, और इस तरह की जो है ट्रायंगुलर शेप होगी जितने भी आप मैक्सिमम जो कोनिफर्स देखेंगे। इनका रीज़न यही है कि they grow in the mountainous region, और माउंटेनियस रीजन में क्योंकि वहाँ पर स्नोफॉल होता है, तो अगर आपको पता है कि स्नो अगर, अगर मान लीजिए जैसे हम नीम की बात करें, अगर नीम जैसा क्राउन अगर होगा किसी प्लांट का, तो जो भी चीज़ आएगी वो ईजिली वहाँ पर जो है वहीं पर ही जो है अनटेंगल होकर रह जाएगी ब्रांचेज में और लीव्स में। लेकिन इनके केस में ऐसा नहीं होगा, स्नो है वो ऐसे स्प्रेड करते हुए नीचे आ जाएगी, ताकि जो है जो भी नॉर्मल जो प्रोसेसेस होते हैं, एक्सचेंज होता है, जो गैसियस एक्सचेंज है या ट्रांसपिरेशन है या बाकी जो प्रोसेसेस कैरी करते हैं या जो होते हैं इन प्लांट्स में, वो जो है उनमें किसी तरह की कोई ऑब्स्टेकल ना आए, ठीक है, ओके। सो ये देख सकते हैं कुछ स्प्रूस आप देख सकते हैं इस तरह का होता है, ये लार्च है, ये फिर है, ये सिडार है लेबनान का, ओके, और ये अम्ब्रेला पाइन है, पाइन दूसरी शेप के भी होते हैं, मेनली हम देखेंगे अभी किस तरह के वो होते हैं, एक्सकरंट शेप में होते हैं क्रिसमस ट्री के जैसे, लेकिन ये अम्ब्रेला पाइन इस तरह के पाइन भी होते हैं, ठीक है। PINUS की ही बात करते हैं, यानी कि जो सबसे कॉमन जीनस है, जो आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से, जो आपके NEET पॉइंट ऑफ व्यू से, जो हर तरीके से इंपॉर्टेंट होता है, उस उनके बारे में पहले बात करते हैं। तो PINUS, ठीक है ना, ये एक इंपॉर्टेंट कोनिफर है जो कि काफ़ी लार्ज ट्री होता है, काफ़ी लार्ज साइज का ये होता है, पिरामिड शेप इसकी होती है, एक्सकरंट शेप भी इसको हम बोलते हैं, क्रिसमस ट्री के जैसे अपेयर होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अलग-अलग तरह के पाइन ट्रीज हैं, ठीक है। अच्छा, मेन ये हम पहले ही बात कर चुके हैं, जिम्नोस्पर्म्स में जो मेन प्लांट बॉडी होती है, यानी कि जो इंडिपेंडेंट प्लांट बॉडी होती है वो स्पोरोफाइट है, और डिपेंडेंट जो है वो गैमेटोफाइट है।
तो मेन प्लांट बॉडी जो कि इंडिपेंडेंट है और गैमेटोफाइट इज डिपेंडेंट और पैरासिटिक ऑन स्पोरोफाइट। यहाँ पर रूट्स हैं, स्टेम्स हैं, लीव्स हैं, तीनों तरह के हैं, साथ में वेस्कुलर टिश्यूज हैं, तभी इनकी इतनी अच्छी हाइट पे हो पाती है। स्टेम की बात करें तो जो मेन स्टेम है वो काफ़ी वो स्ट्रेट होती है और उसकी हाइट लगभग 10 से 50 मीटर तक चली जाती है, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो स्टेम है यहाँ पर अगर आप देखें तो ये इसकी मेन स्टेम है, तो काफ़ी अच्छी हाइट इसकी होती है। अच्छा, मोनोपोडियल ब्रांचिंग होती है। अब मोनोपोडियल ब्रांचिंग से हम क्या समझते हैं, देखिए इस वर्ड को आप दो वर्ड्स में पहले तोड़िए। Mono, mono means single and podial, podial means foot, मतलब सिंगल फुट। सिंगल फुट का मतलब है कि ये जो पेड़ है इसका फुट क्या है एक तरह से, मतलब किस पर स्टैंड करता है ये, ये इसी मेन ब्रांच पर, ये जो इसकी स्टेम इस पर, तो ये एक ही फुट है यहाँ पर। ऑब्वियसली सब में एक ही होता है, लेकिन कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि मेन जो प्रोमिनेंट जो होगा वो आपको एक ही स्टेम दिखेगी, एक ही ब्रांच आपको दिखेगी जो ऊपर बढ़ती चली जाएगी। बाकी जो ब्रांच है वो इतनी प्रोमिनेंट नहीं होती है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, जैसे ये देखिए, अब अगर हम नीम की बात करें तो नीम में जो ये ब्रांचेज हैं, देखिए कितनी हैवी प्रोमिनेंट ब्रांचेज है। मेन ट्रंक के साथ साथ बाकी ब्रांचेज भी काफी प्रोमिनेंट होती है, ठीक है ना। लेकिन यही चीज हम अगर इनमें देखें, पाइन्स में देखें, तो ऐसा आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो इसलिए हम इसको मोनोपोडियल ब्रांचिंग बोलते हैं। हालाँकि देखिए दो तरह के स्टेम्स हैं यहाँ पर भी, लॉन्ग स्टेम है, एक ड्वार्फ स्टेम है। और मैंने आपको बताया था ड्वार्फ स्टेम पर ही मेनली लीव्स ग्रो करती है, निडल लाइक यहाँ पर लीव्स होती हैं। पहले ही मैं आपको बता चुका हूँ यहाँ पर कोनिफर्स की जब हमने बात की थी, ये देखिए आप निडल लाइक लीव्स होती हैं PINUS में, तो ये जो निडल लाइक लीव्स है they grow on this dwarf stem. Roots की बात करें तो टैप रूट है, अगेन पहले बात कर चुके हैं, लास्ट जो जीनस था उसमें भी हमने बात की थी, वहां पर भी टैप रूट था। और एक अब इसमें टैप रूट में भी जो नॉर्मल रूट्स होंगी वो रूट हेयर और कैप के साथ होंगी, जिनको हम नॉर्मल रूट्स बोलते हैं। और दूसरी जो रूट है माइक्रोराइजल रूट्स हैं, ठीक है ना, जो कि without root hair and cap होंगी। वहां पर रूट हेयर्स भी नहीं होंगे, वहां पर कैप नहीं होगी। माइक्रोराइजा ये एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है विद द फंगस, जिसके बारे में पहले बात कर चुके हैं हम, ठीक है। तो ये दो तरह के यहाँ पर टैप रूट्स हैं। ओके, PINUS अब अगेन स्पोरोफाइटिक बॉडी है तो ऑब्वियसली वो स्पोर प्रोड्यूस करेगी। स्पोर दो है, दो तरह के होंगे, माइक्रोस्पोर, मेगास्पोर। माइक्रोस्पोर जो होंगे माइक्रोस्पोरोफिल्स में होंगे, और ये माइक्रोस्पोरोफिल्स यानी कि स्पोरोफिल्स क्या आती है हमारी लीव्स हैं, लेकिन स्मॉल साइज की हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने जैसे बताया लास्ट भी वीडियो में ही बताया था कि स्पोरोफिल्स जो माइक्रोस्पोरोफिल्स हैं ये कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर में, एक कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर में जो है तब्दील हो जाती हैं, जिनको हम बोलते हैं मेल कोन या मेल स्ट्रोबेलाई, ठीक है। और ये वुडी होता है यहाँ पर। मेगास्पोर्स अगेन मेगास्पोरोफिल्स में होंगे और ये इनको हम फीमेल कोन या फीमेल स्ट्रोबेलाई बोलते हैं, ठीक है। पॉलिनेशन कैसे होगा? एनोमोफिलस होगा, यानी कि विंड के थ्रू होगा। अभी इनके बारे में और डिटेल में बात करते हैं।
ठीक है, अब देखिए मेल कोन की बात करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे मेल कोन को तो वुडी अपीयरेंस यानी कि ब्राउन ब्राउन कलर का आपको स्ट्रक्चर दिखाई देगा, वुडी होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर भी थोड़ा सा ये मेज की जैसी शेप है, लेकिन थोड़ा इलोंगेटेड की बजाय थोड़ा सा राउंडेड है। ठीक है, तो ये मेल कोन है। अब इस मेल कोन का इंटरनल स्ट्रक्चर देखते हैं। तो मेल कोन का इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या देखने को मिला भाई, माइक्रोस्पोरोफिल्स ही तो थी, बहुत सारी छोटी छोटी लीव्स ही तो थी जो कॉम्पैक्ट होकर जो पूरा ये जो स्ट्रक्चर है आपका मेल कोन वाला जो स्ट्रक्चर है ये कैसे बना है, इन छोटी छोटी माइक्रोस्पोरोफिल्स। और माइक्रोस्पोरोफिल्स में आपको क्या मिलेंगे, माइक्रोस्पोरेंजियम मिलेंगे। ये हम पहले ही डिटेल में बात कर चुके हैं। ठीक है, माइक्रोस्पोरेंजियम को हम पोलन सैक भी कह सकते हैं। माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर क्या होंगे, male gametophyte that is pollen grain. और बात कर लेते हैं और थोड़ा आपको समझा देते हैं इसके बारे में। जैसे कि हम बात कर चुके हैं इनके बारे में, क्लस्टर्स में ग्रो कर रहे हैं, टिप पर होंगे, लॉन्ग शूट जो होगी आपकी उसके टिप पर होंगे, एकदम टिप पर, unlike the last genus Cycas. ठीक है, ये देखिए, ये अगर बाहर से देखेंगे आप तो हार्ड वुडी स्ट्रक्चर आपको दिखेगा मेल कोन का। ठीक है, लेकिन अगर आप इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखेंगे, टीएस लेंगे, तो ये बीच में एक्सिस होगी और बैक एक्सिस के यहाँ पर ये क्या होंगी, माइक्रोस्पोरोफिल्स होंगी। माइक्रोस्पोरोफिल्स के अंदर जो ये स्पेस दिखाया हुआ है, कैविटी दिखाई हुई है ये वाली, ये क्या होगी आपकी, ये आपकी माइक्रोस्पोरेंजियम होगा। और इन्हीं माइक्रोस्पोरेंजियम में यहाँ देखिए माइक्रोस्पोरेंजियम मैंने आपको और अनलार्ज करके दिखाया ये, इसमें क्या होंगी, माइक्रोस्पोर मदर सेल्स होंगी, डिप्लॉयड होंगी। माइक्रोस्पोर मदर सेल जो है वो क्या करेगी, वो उसमें मियोसिस होगी। मियोसिस मतलब रिडक्शनल डिवीजन। तो जो डिप्लॉयड, ये जो डिप्लॉयड है स्ट्रक्चर, ये हैप्लॉइड स्ट्रक्चर हो जाएगा। तो चार माइक्रोस्पोर, क्योंकि मियोसिस जब होती है एक सेल में तो चार सेल्स बनते हैं, चार माइक्रोस्पोर्स बन जाएँगे। ठीक है ना, माइक्रोस्पोर्स के चारों तरफ ये एक लेयर आ जाएगी इंटाइन की, ठीक है ना, ये इंटाइन की लेयर आ जाएगी, है ना। और ये इंटा, ये अंदर क्या है, ये आपका, ये आपका माइक्रोस्पोर है, ठीक है। और पूरा स्ट्रक्चर आप क्या कहलाएगा, ये पूरा स्ट्रक्चर आपका पोलन ग्रेन कहलाएगा। ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे हैं ये विंग्स हैं इसकी। तो यहाँ पर जो पोलन ग्रेन्स हैं उनमें विंग्स होंगी, और विंग्स होगी इसी वजह से यहाँ पर विंड जो है इनकी मदद कर पाएगी, और इसी वजह से जो पोलिनेशन है वो एनिमोफिलस हो पाएगा। क्योंकि आप कोई भी चीज़ जब उड़ना चाहेगी तो अगर उसके पास विंग्स होगी, अगर आप में आपको पोलिनेशन अच्छे से समझना है तो आप ये पोलिनेशन, क्योंकि हमारे ट्वेल्थ क्लास में ये टॉपिक है, तो आप ट्वेल्थ क्लास की मेरी वीडियो देख सकते हो। उसमें मैंने बड़े ही अच्छे तरीके से बहुत ही डिटेल में जो है हर तरह का पोलिनेशन डिटेल में समझाया हुआ है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं हर तरह के, अलग-अलग तरह के, जैसे विंड के लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं पोलन ग्रेन्स के लिए, इसी तरह अगर इंसेक्ट्स के लिए तो अलग होगी, एनिमल्स के लिए तो अलग होगी, तो कुछ एडेप्टेशंस होती हैं पोलिनेशन के लिए, तो वो आप वहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। और एक सल्फर क्लाउड इनको हम बोलते हैं, क्योंकि बहुत सारे million billions of pollen grains जो है वो ऐसे उड़कर जाते हैं, ठीक है ना, विंड की मदद से, with with the help of their wings, तो इसको हम सल्फर क्लाउड बोल देते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको अनलार्ज्ड माइक्रोस्पोरोफिल दिखाया था, ठीक है। तो I think यह बात आपको अब समझ में आ गई होगी। ओके, now next.
नाउ हम फीमेल कोन के बारे में बात करते हैं। देखिए फीमेल कोन भी वुडी ही अपेयर होती है। अगर हम उसको बाहर से देखते हैं तो उसका वुडी अपेयरेंस ही होता है, ठीक है। और अलग-अलग तरह के मैंने आपको बताया था कि स्केली जो लीव्स है वहाँ पर ये फीमेल कोन होता है, ठीक है। और यहाँ पर अगेन ये सेंट्रल स्टेम या सेंट्रल एक्सिस जो है वो है, और उसके दोनों तरफ जो है आपको दिखाई देंगे ये स्केल्स, और उन स्केल्स के अंदर क्या होंगे, उन स्केल्स के अंदर जो है ओव्यूल्स होंगे, ठीक है। देखते हैं इसका भी स्ट्रक्चर। मेल कोन से सबसे पहली बात बड़े साइज का होता है। एक्सिल ऑफ स्केली लीव्स, वहाँ पर मैंने आपको बताया वो एक्सिल जो ब्रांचेज होते हैं उनके एक्सिस पर होता है, और ये स्केली लीव्स के एक्सिस पर होता है। ये सिंगल होता है, वहाँ पर बहुत सा, बहुत सारे जो है माइक्रोस्पोरोफिल मिलकर जो है पूरा एक कोन बनाते हैं। यहाँ पर सिंगल कोन होता है यहाँ पर ये, और ये आप देख सकते हैं मेगा। अब यहाँ देखिए ये सेंट्रल एक्सिस होगी जो मैंने आपको यहाँ पर दिखाई थी, और ये जो स्ट्रक्चर है ये स्ट्रक्चर आपका क्या कहलाता है, मेगास्पोरोफिल, ठीक है, मेगास्पोरोफिल। इसी मेगास्पोरोफिल को हम थोड़ा सा एनलार्ज कर लेते हैं तो यहाँ पर हमें दिखाई देंगे ये जो नीचे थोड़ा सा स्ट्रक्चर है, इसको हम ब्रैक्ट ओव्यूल, ब्रैक्ट स्केल बोलते हैं। ये सब हम मॉर्फोलॉजी में पढ़ेंगे, ब्रैक्ट्स क्या होते हैं और ये सब, ये एक्चुअली मॉडिफाइड लीव्स ही हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, ओवुलीफेरस ब्रैक्ट स्केल है, तो इसके अंदर ओव्यूल होगा। इसको हम थोड़ा और अनलार्ज करें तो अनलार्ज करने के बाद हमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर दिखाई देगा और इसके अंदर हमें ओव्यूल दिखाई देगा, ठीक है ना। यहाँ पर ये ओव्यूल है, ओव्यूल के अंदर क्या होगा, एग होगा। ये मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर ओवरी तो नहीं है लेकिन बाकी स्ट्रक्चर ओव्यूल तो होगा ना, ठीक है ना, बाकी सब सेम होगा एंजियोस्पर्म्स की तरह ही। तो ओव्यूल जो है यहाँ पर कैसा होगा, ऑर्थोट्रोपस यानी कि अपराइट ओव्यूल होगा, और ये चीफ कैरेक्टरिस्टिक फीचर है किसका, जिम्नोस्पर्म्स का। यूनिटैगमिक यानी कि सिंगल एक टेगुमेंट, इंटेगुमेंट यानी कि मेम्ब्रेन होगी, और साथ में ऑर्थोट्रोपस यानी कि अपराइट ओव्यूल होगा, ठीक है। तो इनका जो ओव्यूल है कैसा होता है, ऑर्थोट्रोपस और यूनिटैगमिक। यूनी मतलब सिंगल, टैगमिक मतलब टेगुमेंट या मेम्ब्रेन, ठीक है। तो ये आप चीज याद रखेंगे, जिम्नोस्पर्म में हमेशा इस तरह का ओव्यूल होता है। इसके अंदर ये देख सकते हैं एग, एग है। अब देखिए, अब भाई मेल कोन से जो है, और मैंने आपको बताया कि यहाँ पर सिंगल प्लांट के अंदर ही दोनों है, यानी कि मोनोशियस प्लांट है, ठीक है। तो अब ये एक प्लांट है, इसमें एक ये मान लीजिए मेल कोन है और यहाँ पर जो है मान लीजिए ये आपका फीमेल कोन है, ठीक है। अब मेल कोन से जो पोलन ग्रेन्स है वो ऐसे आएँगे विंड की मदद से, और वो यहाँ पर एंट्री करेंगे। यहाँ पर क्या बनाएँगे, ट्यूब बनाएँगे। ये male gametophyte pollen grain, gametes release होंगे, गैमेट रिलीज करके ओव्यूल के अंदर जाएँगे, एग के साथ फर्टिलाइज करेंगे। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, फर्टिलाइजेशन के बाद सीड बनेगा, सीड के बाद सीडलिंग बनेगा, सीडलिंग के बाद नया प्लांट बन जाएगा। बस इसी तरह से इसका पूरा फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस है। So it is all about this genus that is Pinus. Next हम जो बात करेंगे गिंगोपसीडा के बारे में बात करेंगे, उसमें भी एक आपका एग्जाम्पल है बस, गिंगो बिलोबा नाम का एक प्लांट है, वहाँ पर उसके बारे में बात करेंगे, वो भी एक लिविंग फॉसिल ही है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जिम्नोस्पर्म जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो कल हम जो है हमारा जिम्नोस्पर्म जो है कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद वी विल स्टार्ट एंजियोस्पर्म्स, ठीक है। तो till then bye, take care, thank you, thank you very much.